kala hiran. बहुत समय पहले गंगा की तराई में एक घना जंगल था। जंगल के बीचों बीच एक झील थी। जंगल में हिरनों की संख्या बहुत अधिक थी। उन्हें पानी पीने के लिए इसी झील पर आना पड़ता था। हिरनों के लिए चारों ओर खतरा था। दोपहर को हिंसक जानवर खा पी कर सुख की नींद सो जाते थे, इसलिए पानी पीने के लिए यही समय सबसे सुरक्षित था। जंगल में हिरनों के कई झुंड थे। सबसे बड़े झुंड में पचास हिरन थे। इन हिरनों का सरदार काले रंग का हिरन था। काले हिरनों का वंश संसार में लगभग समाप्त ही हो चुका था। केवल इसी जंगल में इनका एक छोटा सा परिवार रहता था। इस परिवार में काला हिरन, उसकी पत्नी और दो छोटे बच्चे थे। काला हिरन दूसरे हिरनों से ज्यादा तेज दौड़ सकता था। वह जितना बुद्धिमान था उतना ही सीधा और सरल भी था। झुंड को अपने सरदार पर विश्वास था। सरदार भी जी जान से अपने कर्तव्य का पालन किया करता था। काला हिरन देखने में अनोखा लगता था। उसकी चमकीली लाल लाल आंखों को देखकर बहुत से जानवर डर जाया करते थे। एक दिन एक अद्भुत घटना घटी। जंगल में शिकारियों का एक दल शिकार खेलने आया। काफी खोज करने पर भी शिकारियों के हाथ कोई शिकार न लगा। दोपहर का सूरज तप रहा था। प्यास के मारे उनका बुरा हाल हो गया था। शिकारी पानी की तलाश में इधर-उधर भटकने लगे। एकाएक उन्हें झील दिखाई पड़ी। शिकारियों की जान में जान आई। उन्होंने पेट भर पानी पिया। वे थक भी गए थे। झील के किनारे पेड़ों की घनी छाया देखकर वे वहीं रुक गए और बंदूकें उठाकर एक पेड़ के तने के सहारे रख दीं। वे सोना चाहते थे कि खटका पाकर चौकन्ने हो गए। हिरनों का झुंड पानी पीने आया था। यह उसी का खटका था। इस समय भी काला हिरन झुंड का नेतृत्व कर रहा था। हिरनों ने शिकारियों को देख लिया था, इसलिए शिकारियों के बंदूकों की ओर हाथ बढ़ाने से पहले ही हिरनों का झुंड बड़ी-बड़ी झाड़ियों के पीछे ओझल हो गया। शिकारी भी हाथ आए शिकार को यूं छोड़ना नहीं चाहते थे। उन्होंने हिरनों का पीछा किया। हिरन भागे नहीं थे। झील के किनारे झाड़ियों की ओट में दम साधे खड़े थे। शिकारी समझे कि हिरन मैदान की ओर निकल गए हैं, इसलिए वे दूसरी तरफ चले गए। हिरनों पर आई विपत्ति टल गई थी। शिकारियों ने झुंड का नेतृत्व कर रहे काले हिरन को देख लिया था।
शिकारियों में उस देश का राजकुमार भी था। वह काले हिरन को देखकर आश्चर्य में पड़ गया। यह तो सचमुच ही अद्भुत जानवर है, राजकुमार ने मन में सोचा। राजकुमार काले हिरन को ज़िंदा पकड़ना चाहता था। उसने दूसरे दिन कुछ चतुर शिकारी बुलाए। शिकारी बड़े बड़े जाल हाथ में लेकर जंगल की ओर रवाना हो गए। उन्होंने झील के किनारे आकर जाल बिछा दिए। उन्हें विश्वास था कि हिरनों का झुंड झील पर पानी पीने अवश्य आएगा। शिकारी बड़ी बेचैनी से हिरनों की प्रतीक्षा कर रहे थे। तभी उन्हें हिरन आते हुए दिखाई दिए। शिकारी झाड़ियों के पीछे छिप गए। हिरनों का झुंड झील की ओर बढ़ा। काला हिरन झुंड के आगे आगे चल रहा था। शिकारी हिरनों को घेरना चाहते थे। एक शिकारी झाड़ियों की ओट लेता हुआ हिरनों के झुंड के पीछे पहुँच गया। उसने हवा में फायर किया। फायर की आवाज़ सुनते ही हिरनों में भगदड़ मच गई। वे इधर उधर भागने लगे। इसी भागा दौड़ी में काला हिरन जाल में फंस गया। राजकुमार ने अपने साथियों को पीछे हटने का आदेश दिया। राजकुमार बाकी हिरनों को भगा देना चाहता था, मगर यह क्या? राजकुमार आश्चर्य में पड़ गया। काले हिरन को जाल में फंसा हुआ देखकर सभी हिरन भागते भागते रुक गए। सारे हिरन एक घेरा बनाकर काले हिरन के पास आकर खड़े हो गए। वहाँ पर जानवरों के संगठन का एक अद्भुत दृश्य उपस्थित हो गया। ऐसा लगता था मानो सारे हिरन अपने नेता के लिए आत्मसमर्पण करने के लिए तैयार हो गए हैं। तभी हिरनी घेरे से बाहर निकली। वह जाल के निकट आई। काला हिरन कातर दृष्टि से अपने साथियों की ओर देख रहा था। हिरनी की आँखें आंसुओं से गीली थीं। वह धीरे धीरे हिरन के पास आई। वह सींगों से उसे खुजलाने लगी। मूक पशु कहता भी क्या? राजकुमार को यह सब सपने जैसा लग रहा था। राजकुमार भी थोड़ा आगे बढ़ा। उसे विश्वास था कि उसके आगे जाने पर हिरनी भाग खड़ी होगी, किंतु ऐसा नहीं हुआ। हिरनी उसी तरह खड़ी अपने साथी को खुजलाती रही। राजकुमार चाहता तो आसानी से हिरनी को पकड़ सकता था, किंतु उस समय वह सब कुछ भूल गया था। छोड़ दो इसे, एकाएक राजकुमार ने आदेश दिया। हिरनी की करुणा भरी मूक प्रार्थना ने राजकुमार का हृदय पिघला दिया था। काले हिरन को छोड़ दिया गया। थोड़ी ही देर में हिरनों का झुंड आँखों से ओझल हो गया। राजकुमार और उसके साथी भी वापस लौट आए। रात को राजकुमार ने एक सपना देखा। सपने में वही काला हिरन राजकुमार के बाग में चढ़ने आया था। राजकुमार की आँखें खुल गईं। दिन निकलने ही वाला था। राजकुमार ने खिड़की खोलकर बाग की ओर देखा। सचमुच काला हिरन और हिरनी बगीचे में खड़े थे।
राजकुमार तुरंत उठकर बगीचे में गया। उसने हिरनी को प्यार से पुचकारा। कुछ देर तक हिरन राजकुमार के पास खड़े रहे, फिर छलांग लगाकर जंगल की ओर चले गए। उस दिन के बाद वे दोनों हर रोज राजकुमार के बगीचे में आने लगे। कुछ दिन बाद राजकुमार राजा बन गया। राजा बनते ही उसने जंगली जानवरों के शिकार पर रोक लगा दी। इस प्रकार जंगल के सभी जानवर निर्भय होकर सुख से रहने लगे।